आज हम करने वाले हैं लेग डे टू जिसमें हैमस्ट्रिंग पे और ग्लूट्स पे ज़्यादा फोकस किया जाएगा। फर्स्ट एक्सरसाइज करेंगे Romanian deadlift, second lunges, third calf raises और उसके बाद हम करेंगे कुछ एब्स की exercise. Subscribe to the channel if you haven't. हम ऐसी वीडियोस रेगुलरली बनाते रहते हैं और बनाते रहेंगे। हाँ तो स्क्वाट नहीं करनी है, डेडलिफ्ट करनी है। स्क्वाट करके दिखाइए सर। तो ये नहीं करना है, आपको क्या करना है, हिप पीछे निकालना है और अपर बॉडी से नीचे जाना है, ये करना है, ठीक है। एंगल का थोड़ा सा डिफरेंस है बट आपको समझना पड़ेगा ये। तो ये डेडलिफ्ट है और वो स्क्वाट है। अब सर एक काम करिए, बैक राउंड करके करके दिखाइए, जैसे आप पहले करते थे ना, बैक कैसे राउंड होती, अपर बॉडी राउंड नहीं होती थी, यहाँ से राउंड ऐसे। हाँ, तो ये राउंड करके नहीं करना है, आपको बैक स्टेबल रख के करना है। तो ऐसे राउंड नहीं करनी है और बहुत ज़्यादा हाइपर एक्सटेंड भी नहीं करनी कि मतलब बैक पूरी ऐसे करके कर रहे हो, ये भी नहीं करना और पूरा ऐसे करके भी नहीं करना है। बीच का कुछ रास्ता ढूंढेंगे अपन, बैक स्टेबल रहनी चाहिए। तो फर्स्ट एक्सरसाइज है ये। अब सर आपको एग्जीक्यूट करके दिखा देंगे। सर वेट ले लीजिए प्लीज़। तो आपको स्टार्ट करने के लिए क्या करना है, आपको उस पोजीशन में आना है जैसे मैं आपको बोलूँगा कि अगर आपको जंप करना है ज़ोर से तो आप पैर कितने दूर रखेंगे। सर एक बार करके दिखाइए प्लीज़। तो अगर जंप करने बोलूँगा तो सर इतने पैर दूर करके जंप करेंगे। हमको स्क्वाट नहीं करनी है, हमको हिप हिंज करना है। वापस करना सर। देखो अभी भी नीज थोड़े ज़्यादा बेंड हो रहे हैं, हिप ऊपर ही रोको, नीचे मत जाओ ज़्यादा, यहीं रोको, ऊपर। हाँ, अपर बॉडी ज़्यादा नीचे ले जानी है आपको, हिप थोड़ा सा नीचे ले जाना है पीछे, और फिर बाकी अपर बॉडी से मूवमेंट करना है। हिप पीछे, देखो आप क्या कर रहे हो, पीछे ले जा रहे हो और ऐसे ही बैलेंस पीछे शिफ्ट कर दो, बैलेंस बीच में शिफ्ट करना है, यहाँ पे रखना बीच में पैरों के डाउन, हिप हल्का सा पीछे ले जाओ, जल्दी मत करो बस। अब अपर बॉडी नीचे ले जाओ, अपर बॉडी नीचे कैसे ले जाएंगे, हिप पीछे निकालो हल्का सा, हाँ हाँ मैं बोलूँ वहाँ रुक जाना, रुको, अपर बॉडी नीचे जाओ सिर्फ, वापस अप डाउन, नीचे जाओ अपर बॉडी, इसको सीधा करो। देखो ऐसे बैक राउंड नहीं करनी है, कॉम्प्लिकेटेड है एक्सरसाइज, सीखने में समय लगेगा, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। डाउन अप, फिर भी उतनी ख़राब नहीं है जितनी काफ़ी लोगों की होती है, फॉर्म बैक राउंड हो रही होती है और बहुत सारे लफड़े हो रहे होते हैं। तो इसका ध्यान रखना है कि हिप हिंज करना है, हमको स्क्वाट नहीं करनी है। देखो एंगल अगर आप देखेंगे ना सब लोग, तो एंगल कुछ वैसा बनेगा, ठीक है। स्क्वाट करने में क्या होता है, हिप ज़्यादा नीचे जाते हैं, आपके हिप ये एक्सरसाइज में पर्टिकुलरली ज़्यादा नीचे नहीं जाएंगे। इस एक्सरसाइज में हिप नीचे नहीं जाएंगे, हिप पीछे जाएंगे और बाकी अपर बॉडी से काम करना है। आपको याद है अपने ना स्कूल में या कॉलेजेस में योगा वगैरह करते थे या योगा वगैरह की क्लासेस होती थी, उसमें टच your toes कहते थे ना, तो बेसिकली टोज टच करने की कोशिश करना है, लेकिन बैक राउंड किए बिना और हिप पीछे निकाल के, बस इतना सा है। तो टो टचिंग वाली एक्सरसाइज ऑलमोस्ट वैसी ही है Romanian deadlift. तो कुछ इस तरीके से करना है। एंगल फिर से आप देख लो कि कैसे है।
हिप पीछे जाएगा, अपर बॉडी नीचे जाएगी, फिर खड़ा होना है। हिप पीछे जाएगा, हिप हिंज और डाउन। हिप हिंज सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, हिप हिंजिंग एक्सरसाइज है ये, ना कि स्क्वाट एक्सरसाइज, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। तो हम कर रहे हैं वर्कआउट कुछ इस तरीके से, पाँच दिन हमारा वर्कआउट होता है, दो दिन रेस्ट होता है। तो Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday हम वर्कआउट कर रहे हैं। तो मंडे के दिन हम करते हैं पुश डे, जिसमें चेस्ट, शोल्डर्स और ट्राइसेप आता है। ट्यूसडे को हम कर रहे हैं पुल डे, जिसमें बैक और बाइसेप्स आता है। वेंसडे को हम कर रहे हैं क्वाड्स वाला दिन, जिसमें क्वाड्स, काफ और एब्स करते हैं हम। फिर आता है upper body day. Upper body day में हम कर रहे हैं पांच एक्सरसाइजेस अपर बॉडी की, एक एक मसल की, chest, shoulder, tricep, back, bicep. और जो नेक्स्ट डे आता है उसमें हम कर रहे हैं हैमस्ट्रिंग की एक एक्सरसाइज और एक लंजेस और एक Calf raises, उसके बाद एब्स की दो एक्सरसाइज। और सर कर रहे हैं गलत एक्सरसाइज, अभी ये नहीं करना है, ये स्प्लिट स्क्वाट है।
तो लंजेस तो ये वाला है।
लंजेस क्या होता है? हाँ, तो स्प्लिट स्क्वाट क्यों कर रहे हो आप? देखो ऐसे ऐसे पकड़े जाते हैं लोग जो याद नहीं रखते चीज़ें, पर अब याद हो गई होगी सर को। सेकंड हम करेंगे लंजेस, जो कि आपके हैमस्ट्रिंग्स और ग्लूट पे दोनों पे काम करेगा। देखो एंटायरली नहीं करेगा, क्वाड्स पे भी लोड आएगा, और सेकंड एक्सरसाइज हमको लंजेस करनी है। तो सर आपको डेमोन्स्ट्रेट करेंगे कि लंजेस करनी कैसे है। पीछे खड़े हो ना पहले, ये लंजेस तो पीछे से चालू होते हैं सर। देखो फॉरवर्ड लंज कर रहे हैं हम लोग, तो सर पीछे नॉर्मल खड़े रहेंगे, यहाँ से एक स्टेप आगे लेंगे सर और फिर पूरा नीचे जाएंगे। करो सर, हाँ हाँ हाँ, बेंड करो उसको, वापस पीछे आ जाओ। भूल कैसे गए?
नहीं नहीं याद
मैं लट मार दूंगा, ध्यान रखना, भूल गए होगे तो। एक महीना हो गया आपको। हाँ ये याद तो है यार, ये दो मारूंगा नहीं guys, no domestic violence here, मजाक कर रहा हूँ। बहुत बढ़िया। अपर बॉडी थोड़ी और आगे झुकाइए, नीचे जा रहे हैं जैसे आप, आगे की तरफ ऐसे आगे जाना है, यहाँ से आगे जाना है। हाँ ये देखो भाई, मैं डंडा इसलिए यूज़ करता हूँ क्योंकि मेरी आदत है, ऐसा छुआछूत वाला सीन नहीं है, खाली डंडा इसलिए यूज़ करता हूँ ताकि अजीब नहीं लगे। अगर कोई एक्सरसाइज कर रहा हो उसके बगल में हाथ डाल के बोलो ऐसे नहीं ऐसे करो तो घबरा जाएगा ना यार कि हाथ वाथ क्यों लगा रहा है इधर उधर यार। मीठा है क्या, खट्टा मीठा है क्या, खट्टी मीठी गोली है क्या? तो ऐसे राइट लेग से करना है आपको, और थोड़ा लंबा स्टेप लेना है ताकि हिप के अराउंड ज़्यादा एंगल बने, ताकि हिप पे लोड आए। ठीक है सर, चेंज करो एक बार, दूसरे पैर से भी बता दो। और इसमें कोई इक्विपमेंट यूज़ नहीं किया है, मतलब पंकज सर सेल पे नहीं है, अमेजोन पे एफिलिएट लिंक नहीं है डिस्क्रिप्शन में, तो आप नहीं खरीद सकते इनको। बहुत बढ़िया सर, आराम से। हम्म, परफेक्ट। अपर बॉडी आगे झुकाओ, आगे जाके ये है। देखो नी आपका ज़मीन पे टच नहीं होना चाहिए, दूसरा वाला यहाँ से, हाँ कंट्रोल में रहना है, जोर से धमाक धमाक नहीं करना, धीरे से जाओ, प्यार से करो, आराम से आओ, मज़ा आना चाहिए एक्सरसाइज करते हुए देख के आपको।
हाँ, तो कुछ इस तरीके से हमको फॉर्म रखनी है लंजेस की। तो this is your second exercise. तो लंजेस करते हुए आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि दोनों पैर पे बैलेंस बराबर रखने की कोशिश करनी है। अगर आप सोचोगे कि आगे वाले पैर पे ज़्यादा लोड डाल दूँ या पीछे वाले पे, तो बैलेंस नहीं बनेगा। और एक जगह आपका जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट होता है ना, आई कॉन्टैक्ट बैठता है, जैसे आप कहाँ देख रहे हैं, वो एक जगह फिक्स्ड रखना है आपको। उसके बाद आपको पैर आगे ले जाना है, पीछे वाले पैर पे भी उतना ही लोड रखना है या स्टेबिलिटी रखनी है जितना आगे वाले पैर पे आप लोड डाल रहे हैं, तब जाके बैलेंस बन पाएगा। अब इसमें लोडिंग कैसे करेंगे, हाथ में डंबल पकड़ लेंगे और ऐसे लोडिंग कर लेंगे साइड में। तो सर एक बार थोड़ा सा वेट लेके डेमोन्स्ट्रेट करेंगे, ज़्यादा वेट लेके नहीं करेंगे। सर छोटे वाले वेट ले लो, हाँ ये ज़्यादा हो जाएगा, ये पट्टी के कर लो आप। अरे करो करो कुछ नहीं, सर ने ईगो पे बात ले ली, मैं बोल दिया छोटे वाले वेट लेंगे बड़े वाले ले ले, चलो चलो कोई बात नहीं। हाँ ये जाओ नीचे, ऐसे अलग अलग नहीं करना है आपको। अब जैसे ये मूवमेंट है ना, ये सेम होना चाहिए, आपको अलग से पैर रख के बेंड करके फिर उल्टा वापस करके ऐसा नहीं आना है। पैर रखा आगे गए वापस आ गए साथ में, तब लंजेस कहते हैं इसको। ये अगर आपके पास स्पेस है तो आप वॉकिंग लंजेस भी कर सकते हैं, और अगर स्पेस नहीं है तो ये stationary lunges work well too. बहुत बढ़िया सर, आगे जाओ, बॉडी आगे ले जाओ। हाँ बैक राउंड नहीं करनी, धीरे धीरे आराम से। हाँ ये डाउन, बहुत बढ़िया, फोकस फोकस, बैलेंस बनाओ, चलो गुड वन। ज़मीन पे टच नहीं होएगा पैर, बैलेंस बनाओ, बैलेंस बनाओ ना। तो जल्दी क्यों कर रहे हो आप? एक पीछे रुको एक सेकंड, जल्दी नहीं करनी, आप रुको, थोड़ा विजुअलाइज करो, सामने देखो, नीचे मत देखो। और ऐसे स्लाइड नहीं करना है, मून वॉक नहीं करनी है, उठा के लाओ, लगाओ जोर, लगाओ लगाओ जोर पैर का, हाँ ये नाइस। तो कुछ इस तरीके से लंजेस करनी है। अगर आप वेट लेंगे तो काफ़ी डिफिकल्ट हो जाती है एक्सरसाइज, देखने में बड़ी इजी लगती है बट करने वालों को ही पता है इस चीज़ का कि दर्द कितना होता है। ये पैर स्लाइड मत करो, आग लग जाएगी पैर में। तो ऐसे फेलियर अचीव होता है। So this was it. Next हम काफ की एक्सरसाइज में मिलेंगे। तो काफ आपको कुछ इस तरीके से करना है, कोई भी ऐसा प्लेटफॉर्म या ऐसी हाइटेड सरफेस ढूंढना है जहाँ पे आप Calf raises कर सके बिना हील टच किए ज़मीन पे। सर ये हील टच नहीं करनी ज़मीन पे, तो क्या करना है, नीचे स्लोली आना है और ऊपर फास्ट आना है, नीचे स्लो आना है, यहाँ पे होल्ड करना है एक सेकंड, फिर अप स्पीड में अप डाउन अप। देखो काफ ऐसा मसल है, गैस्ट्रोकनेमियस और सोलियस दो मसल से कंसिस्ट करता है, तो गैस्ट्रोकनेमियस करेंगे हम स्टैंडिंग में, सीटेड भी करेंगे जब नेक्स्ट लेग डे आएगा। तो दो लेग डे हमने ऐसे डिवाइड किए हैं कि एक में क्वाड आएगा, एक में हैमस्ट्रिंग्स आएगा, ठीक है, और एक में आपको काफ करना है सीटेड, एक में काफ करना है स्टैंडिंग, और एब्स तो हम करेंगे। तो this is your standing calf raises. तो आप कोई भी हाइटेड सर्फेस पे ऐसे कर सकते हैं। पैर कितने आगे रखना है, ऊपर रखना है, मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ। सर एक बार इस पर चढ़ना, आपको काफ करने नहीं है, तो इस पर चढ़ दो, चढ़ जाओ बस एक बार। तो आप देखो जो वन फोर्थ जो आपका पैर का पार्ट है ऊपर वाला, यही ऊपर रहेगा यहाँ तक, इससे ज़्यादा आपको ऊपर नहीं रखना है पैर को, ठीक है। अब आप ज़्यादा आगे आ जाओगे तो काफ पे लोड नहीं आएगा। अब पूरा एग्जीक्यूट करके दिखाइए सर, धीरे धीरे ऊपर जाना, पूरा जाना टोस पे और पूरा जाना नीचे, नीचे होल्ड करना है, ऊपर आना है। ये करना है आपको Calf raises में स्टैंडिंग। और आप चाहें तो लोड भी ले सकते हैं। देखिए जैसे एक हाथ सर का फ्री है और एक हाथ में सर के सपोर्ट के लिए इन्होंने रख रखा है हाथ, तो आप चाहें तो एक हाथ जो फ्री है उसमें वेट ले सकते हैं to make this exercise harder. और सिंगल लेग भी कर सकते हैं, बट सिंगल लेग अभी सर से होगी नहीं, काफ़ी हार्ड है। सिंगल लेग ट्राई करना सर, नहीं होगी? हाँ ट्राई करके देखो। दूसरे पैर से करो, वो वाले पैर से ये रखो, हाँ ऊपर नीचे पूरा ऊपर आओ। तो ये इम्पॉसिबल है अभी सर के लिए, तो इट इज़ वेरी हार्ड। तो सिंगल लेग स्टार्टिंग में आप नहीं ट्राई करें तो ही ठीक है। तो एक्सरसाइज करेंगे हम एब्स की, एक करेंगे अपर एब्स की, ये वाली होगी, एक करेंगे लोअर एब्स की। देखो बेसिक क्रंचेस करनी है, ये सेटअप्स कर रहे हैं सर, ऐसे नहीं करना है। पैर ऊपर करो हवा में, हवा में, हवा में, हवा में, और होगा जब इतना हवा में नहीं करना। <laughs> बस यहाँ तक, थोड़ा ऊपर, थोड़ा सा पीछे, बस ठीक है। अब पूरा ऊपर नहीं आना, यहाँ तक आओ, हाथ यहाँ तक लाओ, बस ठीक है। नीचे धीरे धीरे जाओ, वन टू। तो ये है नाग देवता क्रंचेस, जैसे नाग बना के ऊपर तक जाना है। मजाक कर रहा हूँ भाई, नॉर्मल क्रंचेस है ये। फिर से कैंसिल मत कर देना मेरे को, या बॉयकॉट मत कर देना, या जो भी है मत कर देना। पर बॉयकॉट होने के लिए पहले फेमस होना पड़ता है ना, अपन तो फेमस ही नहीं है। <laughs> दस तो व्यूज आता है मेरे मिला के हफ्ते के, अगर मैं दस वीडियो डालूँ तो। सेल्फ रोस्टिंग चालू कर देते हैं। हाँ यार सेल्फ रोस्टिंग अच्छा कॉन्सेप्ट हो जाएगा यार सर। धीरे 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 धीरे।
और उसके लिए भी फेमस होना पड़ेगा।
क्या उसके लिए?
खुद को फेमस होना पड़ेगा।
हाँ यार एक रिवर्स क्रंचेस का सेट करो, फिर वापस चालू करना, हाथ नीचे ज़मीन पे। देखो रिवर्स क्रंचेस कैसे करनी है कि यहाँ से स्टार्ट होगा और ऊपर तक जाना। देखो पीछे जा रहे हो सर, आपको यहाँ आना है, पैर यहाँ लाओ, लात मारो इधर, पैर कहाँ है मेरा, डंडा कहाँ है, यहाँ पे टच करना। ये इससे क्या होगा, एब्स पूरे कॉन्ट्रैक्ट होंगे, ज़्यादा पीछे ले जाने से भी नहीं होंगे और ज़्यादा नीचे आने से भी नहीं होंगे। हाँ ये बेसिकली क्या होता है, पेल्विक एरिया में नीचे जाके लोअर एब्स अटैच हो जाते हैं, तो पेल्विक एरिया उठाना है और क्रंच करने की कोशिश करनी है। देखो हालांकि एनाटॉमी के हिसाब से देखा जाए तो लोअर एब्स कहीं पे भी जाके अटैच नहीं होते, तो साइन सेंस नहीं बनता है लोअर एब्स की ट्रेनिंग करके, बट स्टिल मुझे कराना पसंद है तो मैं तो कराता हूँ, ठीक है, क्योंकि कुछ कुछ चीज़ें मन नहीं होता है तो भी करनी पड़ती है। आपने कुछ नोटिस किया कि मेरे कपड़े बदल गए वीडियो में, अगर आप ध्यान से नहीं देख रहे थे। सो, ये था आपका सेकंड लेग डे और आज मैं ख़त्म कर रहा हूँ ये series, beginner home workout series खत्म हो चुकी है। अब इंटरमीडिएट में मैं खुद वर्कआउट करूँगा, वो चलेगी काफ़ी लंबी उसमें है ना, क्योंकि एक्सरसाइज की फॉर्म पे ध्यान देंगे और बाकी सारी चीज़ों पे ध्यान देंगे जो कि बहुत जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है, और डाइट वाइट भी थोड़ी करके मैं बता ही दूंगा आप लोगों को। So thank you for watching, have a nice day, I see you in the next one, bye bye.